तो लास्ट एक महिने से मैं ले लदा गुम रहा हूँ और रिसंट्री मेरे रिलेटिव्स भी यहाँ पे गुमने के लिए आये हुए थे तो उनके साथ मिलके मैंने फ्यांग मॉनिस्ट्री जाने का प्लान बनाया वहाँ पहुँच के पता चलता है कि वहाँ पे अगले दू दिन में एक पूजा रखी है जो साल में दो बार की जाती है बस फिर पूजा वाले दिन में वहाँ पे पहुँच गया और पूजा पूरे दिन चलने वाली थी तो प्लान ये था कि पूरे दिन रुखके 31 को मैं कवर करूँ करीब 10 या सब्सक्राइब के असपास पूजा का जो फर्स पाड़े वो खतम होता है और सारे जो लामाज है वो ब्रेकपास की ले गए यहां मौनेस्ट्री का प्रेयर हॉल पूरा खाली मिला तो उसके अच्छे ब्यूटी सोर्स लेने का मौका था सारी चीजों को अच्छे शूट किया और अच्छे से देखने हो मिला और थूरी दिर के बाद ही एक लामा आए जिनोंने हम दोनों को ब्रेकपास के इनदर हम दोनों को बटर टी और कश्मिरी ब्रेड जिसको गिर्दा रोटी कहा जाता है वो था और उसके साथ पीनट बटर और जाम भी दिया था यहां पर यह जो चीज बना रहे है उसको छुटसल कहा जाता है सत्तू के आटे को बटर के साथ मिला के इसको बना जाता है और बाद में मौनस्ट्री के उपन एरियाज में इसको रखा जाता है जिससे की बर्ड्स आके उसको खा सके ब्रेकफास के बाद मौनस्ट्र एक्सप्लोर करने के लिए हम लोग निकले वहां पर टुंडुक नामग्याल करके एक लामा है जिनोंने वहां का जो 16th century का उल्ट एमपल है उसकी विजिट करवाई और वहां के डिटिल्स थी अनफॉर्चनेटली वहां पर कैमराज अलाउ अगली पूजा के लिए और टाइम था तो हम दोनों वहां से करीब तीन या चार किलोमेटर जूर एक और उल्ट एमपल है गुरु लखांकर के उसकी विजिट के लिए गए यहां की जो वाल पिंटिंग्स है वो थर्टीन सेंचुरी से मिंटिंड की गई है और लॉड बुद्दा की जो लाइफ स्टोरी है वो यहां के पिंटिंग्स में आपको देखने मिलेगी यह जो टेमपल है वो प्राइवेट फैमिली से बिलाउंग करता है तो ऐसा हो सकता है कि आप वहां पर जाओ और शायद से एक लोजडों तो यह जो है वो चॉस्पल जी है आप इनको कॉंटेक्ट कर सकते हैं फ्यांग में आपको होमसेज भी मिल जाएंगे और एटल और ज यह दोनों काफी अच्छे स्पीड अपको देंगे यहां से निकल के फटा फट हम लोग वापस मॉनेस्ट्री पहुंचे हैं महाँ पर लंच अल्रेडी स्टार्ट हो चुका था लंच के बाद हाफे नावर का हम लोग को टाइम मिला और उसके बाद जो आखरी पूजा थी उसको कवर करने में हम लोग बिजी होके हैं यह जो है उसको मंडला कहा जाता है इसको काफी डीटेलींग के साथ और पेशन से लामाज बनाते हैं और लास दिन पे इसको केरफुली आउटसेट टू सेंटर उसको मिटाते हैं बुद्धिजम्मे मंडला को बना के उसको मिटाना ये रिप्रेजन करता है कि लाइफ में कोई भी चीज पर्मेनन्ट नहीं होती है उसको मिटाने के बाद उसका जो थोड़ा सा पार्ट है वो रिवर स्रिम के पास लेके जाते हैं और वहाँ पे उसकी पूजा की जाती है यहां पर वहां के लोकल्स ने लामास के लिए बैठने का अरेंजमेंट अलरेड़ी किया रहता है यहां पर आके लामास बाखी की पूजा कंटीन्यू करता है और साथ में गाउवाले लामास और वहां पर आये सबी लोगों के साथ फूड़ शेयर करता है खाने में नंकिन बिस्किट्स और पकोड़े थे और साथ में दो टाइप की चाए सॉल्टेट टी एंड अपनी जो नॉर्मल वाली चाह रहती है वो तो ये जो सारा रिच्वल है वो साल बर के लिए वहां के लोगों को पाने की कमी ना हो उसके लिए किया जाता है according to locals ये रिच्वल को दुंचुद कहा जाता है और साल में इसको दो बार अलग-अलग जगा पर किया जाता है तो ये थी आज के फ्यांग मोनेस्ट्र की एक ब्यूटिफ़ू रिच्वल की श्टोरी अगर ये वीडियो आपने यहां तक देखा है तो I think आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब परके एक छोटी से हल्प कर सकते है मेरी लेके इस ट्राविल सिरीज में और भी वीडियो जाने वाले तो नेक्स वीडियो तक सब को जूले झाल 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 झाल